Assalamualaikum my dear student, I am comprehension कर रहे हैं chapter number 5 Poem Thank You Lord, Ay Allah, तेरा शुकर है हमें हर हार में Allah का शुकर अदा करना चाहिए आज हम करेंगे homophones Homophones in English are the words with same sound but different meaning and spelling English में homophones उन words को कहते हैं जो sound बोलने में एक जैसे होते हैं लेकिन उनके meaning, उनके मानी और उनके spelling different होते हैं, फरक होते हैं मैं आपके सामने कुछ examples रखती हूँ जिससे आपको बात clear हो जाएगी जैसे यह son, आपको पता है कि जो लड़का होता है उसको English में son कहते हैं, माँ बाप का बेटा और यह sun है, सूरज को भी sun कहते हैं, लेकिन अगर आप spelling देखें तो लड़के के son sun है और सूरज के sun sun है, बोलने में दोनों ही sun है, तो यह homophones की example है next example है, यह देखें steel, steel जो है एक metal होती है, silver gray color की और किसी की पैसे चुराना, चोरी करना भी steel कहलाता है steel जो metal है, धात है, उसके spelling है s-t-e-e-l, steel और चोरी करने के जो spelling है steel के, वो s-t-e-a-l, और यह homophones है, steel and steel, फिर है pray, pray कहते हैं शिकार करने को, जैसे tiger जो है, वो stocks its prey, वो अपने, the act of hunting and killing for food जो जंगली जानवर होते हैं, वो खुराक को हासिल करने के लिए छोटे जानवरों को मारते हैं उनका शिकार करते हैं, इसको कहते हैं pray, p-r-e-y, pray और एक होता है pray, जैसे act of worship, हम दौा मांगते हैं, पांच वक्त नमाज पढ़ते हैं तो यह भी homophones हैं, pray and pray next है lesson, lesson का मानी होता है come, does it get smaller as you learn your lesson lesson कहते हैं सबक को भी, अभी जो आप, मैं आपको पढ़ा रही हूँ, वो lesson पढ़ा रही हूँ लेकिन कोई चीज काम हो जायए तो उसको भी lesson कहते हैं, लेकिन दोनों के spelling referent है काम होने के हैं L-E-S-S-E-N lesson और जो सबक है lesson उसके हैं L-E-S-S-O-N lesson अब आपके बुक में कुछ homophones, given words दिये हैं, आपने उनके homophones लिखने हैं वो given words कौन से हैं, dear, night, sea और rain आपको पता है कि dear जो है एक जानवर का नाम है, उसको हरन भी कहते हैं उर्दू में और dear, जब हम खत लिखते हैं अपनी खाला फुपो को तो हम लिखते हैं dear auntie dear aunt या फिर किसी dear friend, तो dear और dear, dear का मानी होता है dear dear प्यारा और d-e-e-r dear जानवर का नाम है लेकिन ये भी हो मुफा इसी तरह night, जब हम रात सूरज गरूब हो जाता है चांदूर से तारे निकल जाते हैं तो हम night कहते हैं, रात हो गई है और हम सो जाते हैं, n-i-g-h-t night लेकिन अगर इससे पहले के लगा दें तो ये night है जो soldier होता है, जिसने जिराब और बक्तर पहनी होती है उसको night कहते हैं, k-n-i-g-h-t night फिर है c, सुमुंदर में पानी को c कहते हैं सुमुंदर को s-e-a-c, लेकिन देखने को भी c कहते हैं आंखों से देखने को s-e-c कहते हैं तो ये भी c का homophone c है लेकिन दोनों के spelling भी different हैं और मानी भी different है फिर है rain, आप देखें कि ये गोड सवार है इसने लगाम दी हुई है घोड़े को तो ये जो गोड़े को कंट्रोल करने के लिए जो उसे चमड़े का सामान पहनाते हैं उसको rain कहते हैं, r-e-i-n rain और r-e-i-n rain जो है बादलों से बारिश के बरसने को कहते हैं, बारिश test your spelling अब next segment में आप अपने spelling टेस्ट करें आप ऐसा करें, copy pencil लेके आए आप ठीक लिखते हैं और फिर आपके सामने एक तीन spelling लिख्योंगे इच रो में आपने उसमें correct one को circle करना है तो पहले है, यह क्या है, cloud आप देखें, cloud क, loud तो पहले क, c, l, cloud तो यह तीन spelling है, तो आप इन में से किसको encircle करेंगे, शाबाश, very good तो यह c, l, o, u, d, cloud जो है, यह correct answer है, ठीक है नेक्स्ट है, morning आप लिखें खुद से morning के spelling और फिर इसमें से देखें आपने कौन से लिखें हैं तो morning में m, o, r, n, i, n, g morning तो यह दर्मियान वाला correct one है, ठीक है नेक्स्ट है, family आप family में माँ, बाप, भेहन, भाई आते हैं अगर आपके दादा, दादी, ना, ना, ना नी साथ रहते हैं तो grandparents भी आ सकते हैं तो family, आपने spelling क्या लिखे, family के फ-a-m-i-l-y यह last वाला जो है, correct one है, family फिर है, praise जब आप किसी के लिए तारीफ करते हैं आप clapping भी करते हैं तो praise के आपने क्या spelling लिखे प्रेज, आप देखें के P-R-A-I-S-E, praise यह correct one है क्योंके praise ही भी नहीं होता और prize भी नहीं होता next है, crawl जब बच्चा अपने टांगों और हातों से चलता है तो उसको करते हैं, crawl तो आपने कौन से spelling लिखे crawl तो correct one जो है वो C-R-A-W-L crawl तो क्योंके हम थैंक यू लॉट पढ़े हैं तो अगर तुम मेरे शुकर गुजार बन जाओ इमान ले आओ और अल्ला के कदर शिनास अल्ला जो है वो कदर शिनास है हर हकदार को उसका हक देने वाला है खूब जानने वाला है तो अल्ला तो को तुमें क्या पढ़ी है तुमें अजाब दे माई डियर स्टूडेंट अल्ला से महबत करें अल्ला के शुकर गुजार बने बने अमीद है आपको सबक पसंद आया होगा इस लेसन पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें